नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गैलरी फ़ोटो लॉक एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि ये एप्लीकेशन है क्या और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले क्या करना होगा, प्ले स्टोर में जाके आपको जो फ़ोटो लॉक एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड कर करके रखा हुआ है Photo Lock App, और यहाँ पर हाइड पिक्चर लिखा होगा, ठीक है ना। तो ये लोगो भी आप देख सकते हो, मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद नीचे के साइड में इसके रिव्यूज़ वगैरह देखना चाहते हो, टू लाख इसके रिव्यूज़ है, फोर पॉइंट थ्री इसको स्टार मिले हुए और यहाँ पर देख सकते हो इसकी जो है रेटेड थ्री प्लस रेटेड है और यहाँ पर पाँच करोड़ प्लस की जो है डाउनलोडिंग आप देख सकते हो, ठीक है ना। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ ये एप्लीकेशन है क्या। तो गाइस ये जो एप्लीकेशन है एक यहाँ पर जो है आ, मतलब हाइड करने के लिए एक लॉकर एप्लीकेशन है, मतलब आप जो अपने फोटोज़ वीडियोज़ वगैरह यहाँ पर इसके अंदर जो हाइड कर सकते हो, ठीक है ना, अपनी गैलरी में लॉक कर सकते हो, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पर कोई भी फाइल वगैरह कोई भी डॉक्यूमेंट अगर इसमें आपको सेव करके रखना है, हाइड करके रखना है तो यहाँ से आप जो रख सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग फोल्डर वाइज यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है ना। चलिए हम क्या करते हैं, यहाँ से बैक आके आपको एप्लीकेशन कैसे यूज़ करना वो बता देते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करना है, ठीक है ना। जो भी आप पासवर्ड सेट करना चाहते हो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर सेट कर लीजिए, ठीक है ना। तो चलिए एग्जांपल के लिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर हम पासवर्ड सेट करते हैं। जो भी आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर टिक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद कंफर्म करना है, दोबारा पासवर्ड डालना है आपको। तो चलिए यहाँ पर हम दोबारा पासवर्ड को डाल देते हैं, ठीक है ना। तो पासवर्ड दोबारा डाल दिया। अब गाइस टिक पे क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पर हमारा जो पासवर्ड है वो सेट हो चुका है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक ईमेल आईडी आपको जो सेट करनी है, ठीक है ना। तो चलिए एग्जांपल के लिए ये वाली ईमेल आईडी यहाँ पर हम सेट करेंगे, उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। ये जो ईमेल आईडी है रिकवर के लिए सेट होती है, कभी आप बाई चांस आप अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो इस ईमेल आईडी के जरिए आप जो पासवर्ड को रिकवर कर पाएंगे, ठीक है ना। अब आपको कोई भी एक क्वेश्चन यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, कोई भी एक क्वेश्चन यहाँ पर हम जो सेलेक्ट करेंगे तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप हम जो है आ, सबसे पहले क्या करेंगे, आ, एक क्वेश्चन यहाँ पर हम जो है सेट करेंगे, ठीक है ना। खुद ही यहाँ पर एक क्वेश्चन को हम सेट करेंगे, ठीक है ना। तो तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो है what is your best friend, ठीक है ना, what is your friend name. चलिए यहाँ पर हम जो है फ्रेंड नेम लिखते हैं, ठीक है ना, what is your friend name. तो यहाँ पर हम आंसर में जेपी लिखते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने जो अपना ईमेल आईडी भी डाल दिया। अब गाइस यहाँ पर क्वेश्चन भी डाल दिया। अब गाइस यहाँ पर हमने जो है अपना जो आंसर है वो भी डाल दिया, ठीक है ना। अब गाइस हम क्या करें, डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर फोटोज़ का ऑप्शन है, वीडियोज़ का ऑप्शन है, ऐप लॉक का ऑप्शन है और सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है पिक्चर और डाउनलोड्स का ऑप्शन मिल रहा है। तो अब गाइस इस एप्लीकेशन के अंदर आप कैसे जो है हाइड करेंगे अपने फोटो वीडियो वगैरह कैसे हाइड करेंगे, तो उसके लिए क्या करना होगा, अगर आपको वीडियो करना है तो वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, फोटोज़ करना है तो फोटोज़ के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है ना। अगर ऐप लॉक लगाना है तो ऐप लॉक के ऊपर क्लिक करके आप जो है यहाँ से ऐप लॉक भी लगा सकते हो। इस एप्लीकेशन के अंदर लॉक लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो, ठीक है ना।
तो चलिए सबसे पहले फोटोज हाइड करके हम बताते बता देते हैं। तो यहाँ पर फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लिया। अब ऊपर के साइड में जो प्लस वाला आइकॉन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद फोल्डर नेम रखना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फोल्डर नेम रखेंगे, ठीक है ना। तो फोल्डर नेम रखने के लिए न्यू फोटो हमने क्लिक किया। अब गाइस यहाँ पर डन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक न्यू फोल्डर आ चुका है, ठीक है ना। अब फोल्डर के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हमने फोल्डर के ऊपर क्लिक कर लिया, अब गाइस यहाँ पर हमारा जो न्यू फोल्डर है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है ना। अब गाइस यहाँ पर इसमें फोटो ऐड करने के लिए यहाँ पर जो अगर अपनी कैमरे से कोई क्लिक करना चाहते हो तो कैमरे से क्लिक कर सकते हो, डाउनलोड करना चाहते हो तो डाउनलोड कर सकते हो, और अपनी गैलरी से कोई लेना चाहते हो तो इंपोर्ट फोटोज़ वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अलाउ पे क्लिक करना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई भी फोटो आप जो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए एग्जांपल के लिए ये वाली फोटो हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो फोटो यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है ना। तो ये वाली फोटो हमारी आ चुकी है। अब गाइस लॉक पे क्लिक करते हैं और गाइस ये वाली फोटो जो है इंपोर्ट हो चुकी है, ठीक है ना। तो डन पे क्लिक करेंगे। अब गाइस यहाँ पर जो है आपको जो है इसमें अगर पासवर्ड ऐप डिलीट प्रोटेक्शन, ठीक है ना, तो ये अगर आपको ऐड करना है तो कर सकते हो, नहीं करना चाहते तो नहीं कर सकते, लेटर रखते हैं, ठीक है ना। तो अब गाइस यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हम यहाँ से हम ऐड को क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर देखते हो न्यू वाला फोल्डर के अंदर हमने एक फोटो ऐड की थी तो एक फोटो यहाँ पर जो ऐड हो चुकी है, ठीक है ना। ये वाली फोटो यहाँ पर आ चुकी है। इसी तरीके से इसी तरीके से अगर आपको वीडियो ऐड करनी है तो वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कोई भी एक एल्बम को यहाँ से जो है आपको फोल्डर को ओपन करना है, ठीक है ना। फोल्डर ओपन करने के बाद यहाँ पर इंपोर्ट वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई भी वीडियो जो आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये वीडियो हम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लॉक पे क्लिक करेंगे तो वीडियो हमारी जो इंपोर्ट हो जाएगी। डन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ये भी वीडियो भी हमारी जो यहाँ पर सेव हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो एक हमने वीडियो भी सिलेक्ट कर ली और एक फोटो भी, दोनों यहाँ पर ऐड कर लिया। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ लॉक लगाना तो किस तरह से लगाएंगे। तो यहाँ पर ऐप लॉक के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन देनी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पर आप गैलरी में लॉक लगा पाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन है गैलरी फोटो लॉक, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अलाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है चेक करेंगे, उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है हमारे फ़ोन में इस एप्लीकेशन का जो लॉक है वो हम सेट कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर हम ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ से जो हम बैक आएंगे, ठीक है ना। तो बैक आने के बाद यहाँ पर जो है ओके पे फिर से परमिशन अलाउ करेंगे। परमिशन यहाँ पर जो है allow display over the other app, ठीक है ना, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है लॉक का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, हमारी एप्लीकेशन को सेलेक्ट करेंगे, फ़ोटो लॉक एप्लीकेशन को, ठीक है ना। तो फ़ोटो लॉक देख लेते हैं एक बार हम जो अपनी एप्लीकेशन को। तो यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन के अंदर लॉक जो है सेट हो चुका है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक बार फिर भी यहाँ पर हम जो है एप्लीकेशन को देख लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से इस लिस्ट के अंदर से हम अपनी एप्लीकेशन को ढूंढ लेते हैं।
तो गाइस यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर लॉक लग चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पर एप्लीकेशन नहीं आ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिर से हम ऐप लॉक के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन के अंदर लॉक लग चुका है। अगर किसी दूसरी एप्लीकेशन को आपको लॉक करना है तो यहाँ पर क्या करना होगा, उसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जैसे कि फेसबुक को लॉक करना है तो फेसबुक के ऊपर क्लिक करेंगे तो फेसबुक यहाँ से लॉक हो जाएगा, ठीक है ना। जिस जिस एप्लीकेशन को आपको लॉक करना है सिंपली गाइस उसके ऊपर क्लिक करके आप उसे जो है लॉक कर पाएंगे, ठीक है ना। जिस भी एप्लीकेशन को लॉक करना है उसके सामने आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो एप्लीकेशन लॉक हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरह से जिस भी एप्लीकेशन को लॉक करना है आप ईजिली यहाँ पर जो है कर सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद सेटिंग्स का ऑप्शन है, सेटिंग का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद चेंज पासवर्ड वाला ऑप्शन मिलेगा, सेट पासवर्ड रिकवर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर फेक पासवर्ड का भी ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर सेट अनलॉक पैटर्न, जो भी पैटर्न सेट करके रखा था उसे अनलॉक करना है तो वो भी कर सकते हो, ठीक है ना। ऐप डिलीट प्रोटेक्शन अगर ऑन करना है तो वो भी यहाँ से आप जो कर सकते हो। इसे अगर ऑन करोगे तो आपकी जो ऐप रहेगी वो डिलीट नहीं होगी, ठीक है ना। उसके यहाँ पर हम इसे ऑन करेंगे तो एप्लीकेशन जो कोई डिलीट करना चाहेगा तो डिलीट नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से गाइस आप जो इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में यूज़ कर पाएंगे। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि फ़ोटो लॉक गैलरी एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।